हे गाइस, मैं हूं KKZ, आप देख रहे हैं हमारा चैनल KKZ tutorial point. तो आज हम बात करेंगे image image HTML image के कुछ और प्रॉपर्टीज़ हैं उनके बारे में। तो हम देखेंगे आज इमेज फ्लोटिंग के बारे में, ठीक है। आ, तो इसके कुछ पॉइंट्स हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं हम। Use the CSS float property to let the images float to the right और to the left of the text. मतलब इस HTML images में हम अपने इमेज इमेज को CSS की कुछ प्रॉपर्टी यूज़ करके हम अपने इमेज को लेफ्ट टेक्स्ट से लेफ्ट भी कर सकते हैं या राइट भी कर सकते हैं। वो प्रॉपर्टी आपकी फ्लोट प्रॉपर्टी है, ठीक है। ये CSS में बेसिकली जो ये पॉइंट है वो CSS से इंक्लूड है, लेकिन मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड कर देता हूँ। ये, ये फ्लोट जो है वो CSS की प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी को यूज़ करके हम, ठीक है, इस प्रॉपर्टी को यूज़ करके हम अपनी इमेज को लेफ्ट या राइट कर सकते हैं, या फिर जो टेक्स्ट है उससे हम लेफ्ट और राइट अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये बेसिकली अपने इमेज को अरेंज करने के लिए टेक्स्ट, जब हम टेक्स्ट और इमेज दोनों के साथ हम काम करते हैं, ठीक है, तो अपने जैसे आप मैगजीन वगैरह में देखे होंगे कि इमेज को कैसे रीअरेंज किया जाता है और टेक्स्ट को कैसे रीअरेंज किया जाता है। जैसे अखबार वगैरह में देखे होंगे आप कैसे इमेज को लेफ्ट राइट किया जाता है, उसके जस्ट कॉर्नर पे इमेजेस या फिर टेक्स्ट जो होते हैं वो लिखे हुए होते हैं, ठीक है। उसी टाइप से आप फ्लोट प्रॉपर्टी का यूज़ करके अपने इमेज और टेक्स्ट को अरेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये बेसिकली CSS की प्रॉपर्टी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप इमेज SRC वही इमेज है आपका, बस ये जो स्टाइल आपकी जो स्टाइल प्रॉपर्टी एट्रीब्यूट्स है उसको इंक्लूड करना पड़ेगा आपको इसके अंदर, ठीक है। इमेज के अंदर, इमेज टैग के अंदर आपको जो स्टाइल एट्रीब्यूट्स है उसको इंक्लूड करना पड़ेगा और डबल स्कोर में फ्लोट कॉलन राइट, ठीक है। उसके बाद सेमी कॉलन से आप टर्मिनेट करोगे इस स्टेटमेंट को और इसे फिर डबल से उसे आप उसे क्लोज कर दोगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं बस इसकी स्टाइल एट्रीब्यूट यूज़ किया है हमने, ठीक है। स्टाइल एट्रीब्यूट यूज़ किया है इमेज टैग के अंदर। उसके बाद हमने डबल स्कोर में फ्लोट डॉट कॉलन राइट, फिर उसे सेमी कॉलन से टर्मिनेट किया, फिर डबल स्कोर को फिर से हमने लगा दिया है, ठीक है। तो हम इसमें देख सकते हैं जो इस स्टाइल जो है वो स्टाइल प्रॉपर्टी है आपकी, फ्लोट जो है वो CSS की प्रॉपर्टी है, ठीक है। जो यहाँ पर हमने राइट लिखा हुआ है वो क्या है आपकी इस प्रॉपर्टी की वैल्यू है, ठीक है। इसको टर्मिनेट कर दिया स्टेटमेंट का। और अल्ट आपको पता ही है किस लिए किया जाता है, इमेज के डिस्क्रिप्शन के लिए हम जो अल्टरनेशन है उसको यूज़ करते हैं, और विड्थ एंड हाइट उसकी इमेज को अरेंज करने के लिए, मतलब हम उसकी हाइट और विड्थ क्या रखना चाहते हैं, ठीक है। और जो फ्लोट है वो दो प्रॉपर्टी स्टोर करके रखता है आप अपने पास, लेफ्ट एंड राइट, ठीक है। तो हम एक बार इसको कोट करके देख लेते हैं।
उसके बाद तो पहले मैं एच टी एम एल यूज़ करूँगा, फिर उसके बाद इसको टर्मिनेट करूँगा, ठीक है। यदि आपने मेरे पूरा पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरे प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, इसमें सब कुछ बताया गया है। फिर मैं हेड सेक्शन को क्लोज़ करूँगा, उसके बाद मैं बॉडी टैग यूज़ करूँगा, फिर बॉडी टैग को क्लोज़ करूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर से एक एच वन टैग लूँगा, उसके बाद इस एच वन टैग को भी मैं क्लोज़ कर दूँगा, ठीक है, क्योंकि मैं इसके अंदर एक चीज़ लिखने वाला हूँ, हेडिंग देना चाहता हूँ, इसलिए इमेजेस फ्लोटिंग, ठीक है। उसके बाद फिर मैं यहाँ पर एक इमेज टैग लेता हूँ, एस आर सी लूँगा, उसी इमेज को images dot two dot G P G, ठीक है, G P G I P F G I F, ठीक है। उसके बाद मैं इसे क्या करूँगा, उसके बाद फिर मैं स्टाइल प्रॉपर्टी लूँगा, स्टाइल प्रॉपर्टी जो स्टाइल एट्रीब्यूट, ठीक है, ये स्टाइल एट्रीब्यूट्स है, उसके अंदर मैं प्रॉपर्टी लूँगा, कौन सी, फ्लोट की प्रॉपर्टी लूँगा, और उसे सेमी कॉलम्स के बाद जो फ्लोट की फ्लोट स्टाइल की जो स्टाइल तो आपका एट्रीब्यूट्स हो गया, ठीक है, इस इमेज टैग के लिए, और आपकी जो फ्लोट है वो क्या होगी, प्रॉपर्टी होगी, और इसकी वैल्यू दूंगा मैं जैसे राइट, ठीक है। इसे टर्मिनेट करूंगा, उसके बाद इसके डबल स्कोर में फिर इसे यूज़ कर दूंगा। फिर मैं अल्ट यूज़ करूंगा, अल्ट में मैं लिखूंगा Computer सॉफ्टवेयर, ठीक है, जो वही चीज़ था उसी को मैं लिख रहा हूँ, Computer सॉफ्टवेयर, ठीक। इसके बाद मैं इसे भी डबल स्कोर में रख दूंगा। उसके बाद फिर मैं इसकी विड्थ सेट करूंगा, विड्थ कितनी दूँ मैं इसकी, थ्री हंड्रेड दे रहा हूँ। आपको पता है कि विड्थ पिक्सल में यूज़ की जाती है आपका आ, इसमें, ठीक है। और फिर उसके बाद मैं हाइट दूंगा, हाइट में मैं दूंगा टू हंड्रेड, ठीक है। इसके बाद इसे मैं टर्मिनेट कर दूंगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ नहीं है, बस आपको आपको जो सी एस एस की प्रॉपर्टी उसको यूज़ करना है। एक फ्लोट क्या है, सी एस एस की प्रॉपर्टी है, और ये राइट और लेफ्ट क्या है उसकी वैल्यू है, ठीक है, बस। और आपको स्टाइल एट्रीब्यूट्स तो लगाना ही पड़ेगा क्योंकि स्टाइल का यूज़ कर रहे हो आप तो। इसके बाद इसे आप सेव कर दो, आप यूज़ कर दो I M G dot nine, ठीक है। और हमेशा याद रखना है आपको एक्सटेंशन, आपको आपको हमेशा एक्सटेंशन आपको एच टी एम एल देना पड़ेगा, तब भी वो एक वेब पेज क्रिएट होगा, ठीक है। उसके बाद आप इसे सेव कर दें। एक बार हम इसे रन करके देख लेते हैं ये काम कर भी रहा है कि नहीं, ठीक है। चलते हैं अपने एच टी एम एल वाले फोल्डर्स पे, उसके बाद हम इसे रन करा के देखते हैं।
तो यहाँ पर देख सकते हो ये रन हो रहा है, ठीक है। एक बार आप इसे रिफ्रेश कर लो तो आप यहाँ पर देख सकते हो रन हो, हो रहा है और ये राइट साइड चला गया है, ठीक है। ये बेसिकली इसलिए यूज़ किया जाता है जब हम, मैंने आपको एग्जांपल बताया था कि मैगजीन वगैरह में जैसे हम इमेज और टेक्स्ट के साथ अरेंज करते हैं हम, ठीक है, तो उसके साथ आप लेफ्ट राइट यूज़ करने के लिए आप फ्लोट का जो सी एस एस की प्रॉपर्टी है उसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम हल्का सा चेंज करके देखते हैं, लेफ्ट करके देखते हैं, ठीक है, लेफ्ट कर दिया। उसके बाद फिर से मैं इसको सेव कर दूंगा, उसके बाद फिर से मैं इसे एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है। एफ फाइव से भी आप रिफ्रेश कर सकते हो, यहाँ से भी रिफ्रेश कर, देखिए ये लेफ्ट साइड आ गया, ठीक है। तो फिलहाल मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।